हेलो फ्रेंड्स वेल्कम दो वर यूटूब चनल एससे सेलेक्टर आज का वीडियो है रिमेंडर थेयरम पर परमेट्स थेयरम पढ़ाएंगे आज दोस्तों फरमेंडर यह बोलता है कि अगर कोई भी नंबर को प्राइम नंबर से डिवाइड किया जाए और ए वो प्राइम ह अगर एकी पावर पी लिख दिया जाए इसका रिमेंडर ने शाख एके पराबर आता है और एकी पावर पी मैनस वन दिवैड़ेड बाई पी का किया जाए नहीं आता है यह देखें और एग्जांपल के साथ यह दिखन क्या है याद करने के लिए दोस्तों इस तरह से आता है यह दोस्तों इसका रिमेंडर निया चाहिए करें और इसको रिमेंदर वान वसके कोर्रेस्पॉंड हो गया कर्स्पॉंडिंग नुम्बर होना चाहिए और नुम्दर जैसको डिवाइट किया ज़रा है उपको प्रैम नंबर हो ना चाहिए इसको यूज करकि ये तीन कुश्यन और अगले की दो कुश्य हम लोग करेंगे तरिये देखिये वह क्यों पर कैसे एप्लाइ कर सकते हैं 4 पावर 61 दिवाइद बाइ 30 इसका रिमेंडर निकलने इसको कुश्यन में करना है ये कि 4 इंटो 4 इंटो 4 61 ताइमस and we have to divide it by 30 so it is very difficult अगर इसको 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 डिरेक्त इसको तर्मिकलने होचा पॉसिबल but Fermet Theorem यहां पर बहुत कमना था है वो इस तरह से तरह से तरह से तरह से तरह से तरह से कमना हैगा कि 4 पावर 12 13 इसको पावर 12 इसको 4 की पावर 12 करेंगे 3 12 into 4 power 12 into 4 power 12 into 4 power 12, 5 times, जै 60 होगया और एक 4 अलक्सिन होगया, तो 61 होगया, 4 power 60 में इस तरह से बेक करके लिखा, और we can write this as 4 power 12 divided by 13, ये पूरा factor 5 times है, into 4, 4 power 12 divided by 13, हम भी देखा कि वो 1 के बराबर है, तो 1 power 5 वा जाएगा, रिमेंडर, 4 को 13 से डिवाइड किया जाए, तो 4 ही आता है, 1 power 5 is 1 into 4 is 4, और मेट थियरम से ये question कापी असानी सोर बात पास्ट किया जा सकता है, 4 power 61 divided by 13, तो इल गिव आ रिमेंडर of 4, आईए दूसरे question पर इस पर इसको apply करते है, 6 power 42 divided by 11, 11 is a prime number, तो 6 की power 10 कर दिया जाए, और 11 से डिवाइ किया जाए, तो 1 हाएगा, by Fermat's theorem, तो यहां पर हमारे पास 6 power 10, 4 times, 10 into 4 is 40, 6 का square, अलग से लिखेंगे, 42 बनाने के लिए 11, now 6 power 10 को 11 से डिवाइड किया जाए, तो 1 आता है, power 4, 6 की power 2 is 36 divided by 11, you have to calculate the remainder of this, 36 को 11 से डिवाइड किया जाए, 11 3 is a 33, remainder is 3, so 1 power 4 is 1, and 36 को 11 से डिवाइड किया जाए, 3 आता है, and remainder is 3, so we can say that applying the theorem a power p divided by p is a, remainder is a, and a power p minus 1 divided by p is equals to 1, यह दो यह दो यह दो यहां, इसे question बहुत आसने से किया सकते है, जो अदर्वाइड किया सकते है, जो अदर्वाइड किया सकते है, जो अदर्वाइड किया सकते है, 7 power 1, 23 3 divided by 11, 13, 13 is a prime number, 7 and 13 are co-prime, तो 7 power 12, 13 minus 1 करें, और 13 से डिवाइड करें, तो उसका 1 आने बाला है, तो 7 power 123 को, 7 power 12 के फार्म मेल इक सकते, 7 power 12, 1, divided power 10, 12 10s are 120, तीन बच्चेगा उसको अलक्सी लिग जातें, 7 power 3, divided by 13, 7 power 12, तो 1 हो चाएगा, 1 power 10, 7 का क्यूब इस 343, so we will just find out, what is the remainder of 343 divided by 13, 343 को 13 से डिवाइड करने पर जो remainder आया मा निकाले पर, 13 2s are 26, 14 minus 6 is 8, and this value is 3, 13 6 is 78, minus 5, but 343 divided by 13, remainder 5, 1 power 10 is 1, into 5, so remainder is 5, remainder 5 आगया, तो इस तरा सी यह तीनो कोशन करते हूं, परमेट स्थेोरम समासा निसे कर सकते हूं, विस्से थोड़ा सा difficult question अगले दो, वराइटी कुंदर देखते हैं, 35 पावर, 36 पावर 11, divided by 11, यहां जो 35 है, उसकी पावर 36 है, उसकी पावर पर पावर, अगर पावर पर पावर ना, अप्धी डिरेक्ट होता है, तो यह 11 का कोई मुल्टिपल देख लेते हूं, 11 minus 1, 10 का मुल्टिपल देख लेते हैं, यहां पर यह थ्वासा, कालकुलेशन करना पड़ेगा, 36 11 टाइमस है, और उसकी पावर 36 11 टाइमस लखेगे, दोस्तो 35 को 11 से डिवाइड किया जाए, और पावर 10 हो, तो 1 आता ही, हम देख चुके हैं अभी, फरमेट्स थेओरम में बोलता है कि A power P minus 1 upon P is equals to 1 होता है, यह तो 1 हो जाए, हमें यह चेक करना है कि 10 कितनी बार लिखा जासा है, 36 into 36 into 36, 11 times है, 36 को 10 से डिवाइड किया जाए, मुझे लिखना है 35 power 10 divided by 11, तो बमें यह चेक करना है कि यह number 10 का कितना multiple है, now 36 into 36 अगर करेंगे तो आख यह में 6 आएगा, तो दोस्तों कोई भी number को 10 से डिवाइड किया जाए, और लास्ट वाला number मालूम है तो उसमेर जो बचेवा number है वो हमेशा 6 आएगा, जैसे 56 को अगर 10 से डिवाइड किया जाए, तो 10 twice of 56 बचेगा, यहां पर 10 का क्या मुझे मुझे है नमबर में, 10N और बचेगा 35 power 6, 35 power 10 divided by 11 तो 1 आजाए, 35 को 11 से डिवाइड किया जाए, तो 35, 11, 3s are 33, दो बचेगा 2 power 6, divided by 11, तो हमें चेक करना है कि 2 power 6 कितना होता है, 2 power 6 is 64, 1 power n को बचेगा, 64 divided by 11, 11 power is 55, 9 बचेगा, तो रिमेंडर आजाएगा, तो इस कॉश्चिन का आजाएगा, आएगे देखें, दूसरा एक्जाम्पल, यह दो एक्जाम्पल से आपको इफर्मेट से तोरम का जो डिफिकल्ट वरेटी वो भी समझना जाएगा, 57 power 67, 7 power 77, दिवाइड बचेगे, पिश्चिन एग्जाम्पल से आपके सांजमाया होगा, कि 17, का कोई, 17 माइनस 1, 16 से मल्टीपल कर दो, पहले तो यह बतादूं, कि 67, 67, 67, 67 लिखा हुआ है, और यह कितनी बार लिखा हुआ है, यह 77 ताइम्स लिखा हुआ है, और हमें दिवाइड करना है 70, 70 डिवाइजर है, गर फरमेट स्थियोरम लगाते हैं, तो A power P minus 1 upon P, is equal to 0, यह 17 एक प्राइम नंबर है, इसको यूज़ करके, अगर हम लोग, 57 दिवाइड by 17, 17 पावर कि प्राइम नंच चाहिए, P minus 1 तो 16, तो सिर्फ यह चेक करना है, यह जो नंबर है, 67, 67, 67, यह 16 से दिवाइड करने पर, इसको रिमेंट क्या आएगा, 67 से, 67 पावर 77, और दिवाइड by 16, 16 क्यो चाहिए, यह 17 डिवाइड करना है, 17 मैनस 1 तो 16 मैनस 1 तो 16 मैनस 1 तो 16 चेक करना है, 67, 16 से दिवाइड किया जाए, 16 फोग और 64, 3 बचता है, 3 पावर 77 तो दिवाइड बाइड बाइड 16, नो 16 और 3 पावर 77 दे रखा है, तो दर में इसको 3 पावर पाइफ लिमेंट दिवाइड by 16, तो ये 3 पावर 4, 81 हो रहा है, 77 और का कितना ताइम साँ, 19 ताइम साँ, और एक बच जाएगा, इंटो 3, 3 पावर 4 इस 81, तो ये 81 पावर 19 इंटो 3 दिवाइड बाइ 16 है, 81 दिवाइड बाइ 16 इस 1, 1 पावर 19 इंटो 3 इस 3, ये जो नमबर है 67 इंटो 67, 77 ताइम्स, ये 16 का मल्टिपल है, और इसमें रिमेंडर 3 आ रहा है, 16 N प्लस 3 ऐसा लिखा जा सकता है, इसको 16 N और 3 ये तीनों को अलग अलग करके, अगर लिखा जायगा, 57 पावर 16, पावर N इंटो 57 पावर 3, दिवाइड बाइ 17, ये जो अनिदर वाला नमबर है, इसकी पावर 16 और इसकी पावर 16 और दिवाइड नमटर में 17, परमेट स्थिवरम से ये वान अंसर आ जायगा, 57 को पहले 17 से ये वाइड करोर, जो रिमेंडर आया वो लिखा, 57, 17 से ये वाइड किया, 17, 3 और 51, 6 बचा, 6 पावर 3 और दिवाइड बाइ, 17, 6 पावर 3 और 6 और 6 और 6, 216, तो 1 पावर N इंटो 216, 216 को, 17 से डिवाइड किया जाते हैं, हमारे पास जो नंबर बचता है, वो 12 है, 1 पावर N इंटो 12, अब 1 के ओपर कोई भी पावर 1 आता है, और ये 12, इसका रिमेंडर 12 आजाए, आशा है दोस्तों, ये वाला वीडियो आपको पसंद आया, हमारे वीडियो जो लेक्का दो अचेनिक को सबस्टेब्स, ये, झाल झाल झाल